पतरस की पहली पत्री अध्याए एक पतरस की ओर से जो येशु मसी का प्रेरित है उन परदेशियों के नाम जो पुंतुस, गल्तिया, कपतूकिया, आस्या और बेतूनिया में तितर बितर होकर रहते हैं और परमेश्वर पिता के भवश्य ज्यान के अनुसार आत्मा के पवित्र करने के दोरा आग्या मानने और येशु मसी के लहु के छणके जाने के लिए चुने गए हैं तुम्हें अत्यांत अनुग्रह और शान्ती मिलते रहें हमारे प्रभु येशो मसी के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो जिसने येशो मसी के मरे हुँँ में से जी उठने के दौरा अपने बड़ी दया से हमें जीवी आशा के लिए नया जन्म दिया अर्थात एक अविनाशी और निर्मल और अजर मीरास के लिए जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में रखी है जिसके रक्षा परमेश्वर के सामर्थ से विश्वास के द्वारा उस उद्दार के लिए जो आने वाले समय में प्रकट होने वाली है की जाती है और इस कारण तुम मगन होते हो यद्यपी अवश्य है कि अब कुछ दिन तक नाला प्रकार की परिक्षाओं के कारण उदास हो ये इसलिए है कि तुम्हारा परखा हुआ विश्वास जो आख से सताय हुए नाशमान सोने से भी कहीं अधिक भव मूल्ले है ये शुमसी के प्रकट होने पर प्रशंसा और महिमा और आदर का कारण ठेरे उससे तुम बिन देखे प्रेम रत्ति हो और अब तो उस पर बिन देखे भी विश्वास करके ऐसे आनन्दित और मगन होते हो जो वर्णन से बाहर और महिमा से भरा हुआ है और अपने विश्वास का प्रतिफल अर्थात आत्माओं का उद्धार प्राप्त करते हो इसी उद्धार के विशे में उन भविश्य द्वक्ताओं ने बहुत धूंड धान और जाज परताल की जिन्हों ने उस अनुग्रहे के विशे में जो तुम पर होने को था भविश्यमाणी की थी उन्हों ने इस बात की खोज की कि मसीह की आत्मा जो उन में था और पहले ही से मसीह के दुखों की और उनके बाद होने वाली महिमा की गवाही देता था वो कौन से और कैसे समय की ओर संकेत करता था उन पर ये प्रकट किया गया कि वो अपनी नहीं वरन तुम्हारी सेवा के लिए ये बातें कहा करते थे जिनका समचार अब तुम्हें उनके द्वारा मिला जिन्होंने पवित्र आत्मा के द्वारा जो स्वर्ख से भेजा गया तुम्हें सू समचार सुनाया और इन बातों को स्वर्ख दूद भी ध्यान से देखने की लालसा रखते हैं इस कारण अपनी अपनी बुद्धी की कमर बांध कर और सचेत रहकर उस अनुग्रह की पूरी आशा रखो जो येशु मसी के प्रकट होने के समय तुम्हें मिलने वाला है और आज्याकारी बालकों की नाई अपनी अज्यांता के समय की पुरानी अभिलाशाओं के पर जैसा तुम्हारा बुलाने वाला पवित्र है वैसे ही तुम भी अपने सारे चाल्चलन में पवित्र बनो क्योंके लिखा है पवित्र बनो क्योंके मैं पवित्र हूँ जबके तुम हे पिता कहकर उससे प्रार्थना करते हो जो बिना पक्षपाद हर एक के काम के अनुसार नियाय करता है तो अपने परदेशी होने का समय भैसे पिताओ क्योंके तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल्चलन जो बाप दादों सो चलाता है उससे तुम्हारा छुटकारा चांदी सोने अर्थात नाशमान बस्तूं के दौरा नहीं हुआ पर निर्दोश और निश्कलंक बेम ने अर्थात मसीह के बहु मुल्ले लहु के दौरा हुआ उसका ग्यान तो जगत की उत्पत्ती के पहले ही से जाना गया था पर अब इस अंतिम युग में तुम्हारे लिए प्रकट हुआ जो उसके दौरा उस परमेश्वर पर विश्वास करते हो जिसने उसे मरे हुँँ में से जिलाया और महिमा दी कि तुम्हारा विश्वास और आशा परमेश्वर पर हो सो जबके तुमने भाईचारे की निश्कपट प्रिती के निमित सत्य के मालने से अपने मनों को मवित्र किया है तो तन मन लगाकर एक दूसरे से अधिक प्रेम रखो क्योंकि तुमने नाशमान नहीं पर अविनाशी बीज से परमेश्वर के जीवते और सदा ठैरने वाले बचन के द्वारा नया जन पाया है हर एक प्राणी खास की नाई है और उसकी सारी शोखा खास के पूल की नाई है खास सूख जाती है और पूल छड़ जाता है परन प्रभु का वचन युगान युग स्थिर रहेगा ये वही सू समचार का वचन है जो तुम्हें सुनाय गया था इसलिए सब प्रकार का बैरभाव और छल और कपट और डाह और बदनामी को दूर करके नए जन में हुए बच्चों की नाई निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो ताके उसके द्वारा उधार पाने के लिए बढ़ते जाओ तुमने प्रभु की कृपा का स्वाद चक लिया है उसके पास आकर जिसे मनश्वों ने तो निकम्मा ठहराया परन्तु परवेश्वर के निकट चुना हुआ और बहु मोल्ले जीवता पत्थर है तुम भी आप जीवते पत्थरों की नाई आत्मिक घर बनते जाते हो जिसस याजकों का पवित्र समाज बनकर ऐसे आत्मिक बलिदान चढ़ाओ जो येशु मसीह के द्वारा परमेश्वर को ग्रहन है इस कारण पवित्र शास्त्र में भी आया है कि देखो मैं सियोन में कोने के सिरे का चुना हुआ और बहुमूल्य पत्थर धरता हूँ और जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो किसी रीती से लज्जित नहीं होगा तो तुम्हारे लिए जो विश्वास करते हो वो तो बहुमूल्य है पर जो विश्वास नहीं करते उनके लिए जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया वो ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चटान हो गया है क्योंके वो तो वचन को ना मानकर ठोकर खाते हैं और इसी के लिए वो ठहराय भी गये थे पर तुम एक चुना हुआ वंश और राज पत्थरी याजकों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निज प्रजा हो इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत जियोती में बुलाया है उसके गोन प्रगट करो तुम पहले तो कुछ भी नहीं थे पर अब परमेश्वर की प्रजा हो तुम पर दया नहीं हुई थी पर अब तुम पर दया हुई है हे प्रियो मैं तुम से बिनिती करता हूँ कि तुम अपने आप को परदेशी और यात्री जानकर उन सांसारिक अभिलाशाओं से जो आत्मा से युद्ध करती हैं बचे रहो अन्य जातियों में तुम्हारा चाल चलन भला हो इसलिए कि जिन जिन बातों में वो तुम्हें कुकर्मी जानकर बदनाम करते हैं वो तुम्हारे भले कामों को देख कर उनहीं के कारण कृपद्रिष्टी के दिन परमेश्वर की महिमा करें प्रभू के लिए मनुश्यों के ठैराए हुए हर एक प्रबंध के आधें रहो राजा के इसलिए कि वो सब पर प्रधान है और हाकिमों के क्योंके वो कूकर्मियों को दंड देने और सूकर्मियों की प्रशंसा के लिए उसके भेजे हुए हैं क्योंके परमेश्वर की इच्छा ये है कि तुम भले काम करने से निर्बुध्धी लोगों की अज्यानता की बातों को बंद कर दो और अपने आपको सुतंत्र जानो पर अपनी इस सुतंत्रता को बुराई के लिए आड न बनाओ परन्तु अपने आपको परमेश्वर के दास समझ कर चलो सब का आधर करो भाईयों से प्रेम रखो परमेश्वर से डरो राजा का सम्मान करो हे सेवको हर प्रकार के भै के साथ अपने स्वामियों के आधिन रहो न केवल भलों और नम्ब्रों के पर कुछिलों के भी क्योंके यदि कोई परमेश्वर का विचार करके अन्याय से दुख उठाता हुआ क्लेश सहता है तो ये सुहामना है क्योंके यदि तुमने अपराद करके घूंसे खाए और धीरज धरा तो इसमें क्या बढ़ाई की बात है पर यदि भला काम करके दुख उठाते हो और धीरज धरते हो तो ये परमेश्वर को भाता है और तुम इसी के लिए बुलाए भी गए हो क्योंके मसीह भी तुम्हारे लिए दुख उठाकर तुम्हें एक आदर्श दे गया है कि तुम भी उसके चिन्ह पर चलो न तो उसने पाप किया और न उसके मुह से छलकी कोई बात निकली वो गाली सुनकर गाली नहीं देता था और दुख उठाकर किसी को भी धमकी नहीं देता था पर अपने आपको सच्चे न्याई के हाथ में सौपता था वो आप ही हमारे पापों को अपनी देह पर लिये हुए क्रूस पर चढ़ गया जिससे हम पापों के लिए मर करके धारमिक्ता के लिए जीवन बिताएं उसी के मार खाने से तुम चंगे हुए क्योंकि तुम पहले भठकी हुई भेडों के नाई थे पर अब अपने प्राणों के रखवाले और अध्यक्ष के पास फिर आ गये हो अध्याय तीन हे पत्नियों तुम भी अपने पती के आधिन रहो इसलिए कि यदि इन में से कोई ऐसे हो जो वचन को ना मानते हो तो भी तुम्हारे भै सहित पवित्र चालचलन को देख कर बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चालचलन के द्वारा खिच जाए और तुम्हारा सिंगार दिखावटी न हो अर्थात बाल गूथने और सोने के कहने या भाती भाती के कपड़े पहनना वरन तुम्हारा छिपा हुआ और गुप मनुशत्वा नम्रता और मन की दीनता की अभिनाशी सजावट से सुसजित रहे क्योंकि परमेश्वर की द्रिष्टी में इसका मुल्य बड़ा है और पूर्वकाल में पवित स्त्रिया भी जो परमेश्वर पर आशा रखती थी अपने आपको इसी रीती से समारती और अपने अपने पती के आधेन रहती थी जैसे सारा इबराहीम की आग्या में रहती और उसे स्वामी कहती थी सो तुम भी यदि भलाई करो और किसी प्रकार के भै से भै भीत नहो तो उसकी बेटिया ठैरो वैसे ही हे पतियो तुम भी बुद्धिमानी से पत्रियों के साथ जीवन निर्वह करो और इस्तरी को निर्बल पात्र जानकर उसका आधर करो ये समझ कर कि तुम दोनों जीवन के वर्दान के वारिस हो जिससे तुम्हारी प्रार्थनाय रुक न जाए नितान सब के सब एक मन और कृपा मई और भाई चारे की प्रिती रखने वाले और करोणा मै और नबर बरो बुराई के बदले बुराई मत करो और ना गाली के बदले गाली दो पर इसके विप्रित आशीश है दो क्योंकि तुम आशीश के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है वो अपनी जीव को बुराई से और अपने गोठों को छल की बाते करने से वोके रहे वो बुराई का साथ छोड़े और भलाई ही करें वो मेल मिलाप को ढूंढे और उसके यत्न में रहे क्योंकि प्रभू की आँखें धर्मियों पर लगी रहती हैं और उसके कान उनकी बिनती की ओर लगे रहते हैं परन तु प्रभू बुराई करने वालों के विमुख रहता है और यदि तुम भलाई करने में उत्तेजित रहो तो तुम्हारी बुराई करने वाला फिर कौन है और यदि तुम धर्म के कारण दुख भी उठाओ तो धन्य हो पर उनके डराने से मत डरो और न घबराओ पर मसीह को प्रभू जानकर अपने अपने मन में पवित्र समझो और जो कोई तुम से तुम्हारी आशा के विशे में कुछ पूछे तो उसे उत्तर देने के लिए सरवदा तयार रहो पर नमरता और भै के साथ और विवेग भी शुद्ध रखो इसलिए के जिन बातों के विशे में तुम्हारी बदनामी होती है उनके विशे में वो जो तुम्हारे मसीही अच्छे चालचलन का अपमान करते हैं लज्जित हो क्योंकि यदी परमेश्वर की यही इच्छा हो कि तुम भलाई करने के कारण दुख उठाओ तो ये बुराई करने के कारण दुख उठाने से उत्तम है इसलिए के मसीह में भी अर्थात अधर्मियों के लिए धर्मी में पापों के कारण एक बार दुख उठाया ताके हमें परमेश्वर के पास पहुँचाए वो शरीर के भाव से तो घात किया गया पर आत्मा के भाव से जिलाया गया उसी में उसने जाकर पैदी आत्माओं को भी प्रचार किया जिन्होंने उस बीते समय में आग गया ना माना जब परमेश्वर नुह के दिनों में धीरज धर कर ठहरा रहा और वो जहाज बन रहा था जिसमें बैठ कर थोड़े लोग अर्थात आठ प्राणी पानी के द्वारा बच करें और उसी पानी का द्रिश्टांत भी अर्थात बब्तिस्मा येश्व मसी के जी उठने के द्वारा अब तुम्हें बचाता है उससे शरीर के मैल को दूर करने का अर्थ नहीं है वो स्वर्ग पर जाकर परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया और स्वर्ग दूद और अधिकारी और सामर्थी उसके आधीन किये गए हैं अध्याय चार सो जबके मसीह ने शरीर में होकर दुख उठाया तो तुम भी उसी मनसा को धारन करके हत्यार बांग दो क्योंकि जिसने शरीर में दुख उठाया वो पाप से छूट गया ताके भविश्व में अपना शेश शारीरिक जीवन मनिश्वों की अभिलाशाओं के अनुसार नहीं वरन परमेश्वर की इच्छा के अनुसार बेतीत करो क्योंकि अन्य जातियों की इच्छा के अनुसार काम करने और लुच्पन की बुरी अभिलाशाओं मत्वालापन, लीला क्रिवणा, प्यक्कणपन और घ्रनित मूर्ति पूजा में जहां तक हमने पहले समय गमाया वो ही बहुत हुआ इससे वो अच्छंबाह करते हैं कि तुम ऐसे भारी लुच्पन में उनका साथ नहीं देते और इसलिए वो बुरा भला कहते हैं पर वो उसको जो जीवितों और मरहों का न्याय करने को तयार है लिखा देंगे क्योंकि मरहों को भी सू समचार इसलिए सुनाय गया कि शरीर में तो मनिश्यों के अनुसार उनका न्याय हो पर आत्मा में वो परमेश्वर के अनुसार जीवित रहे सब बातों का अंत तुरंत होने वाला है इसलिए संयमी होकर प्रार्थन के लिए सचेत रहो सब में श्रेष्ट बात ये है कि एक दूसरे से अधिक प्रेम रखो क्योंकि प्रेम अनेक पापों को ढाप देता है बिना कुड़कुआए एक दूसरे की पहुनाई करो जिसको जो वर्दान मिला है वो उसे परमेशवर के नाना प्रकार के अनुक्रह के भले भंडारियों की नाई एक दूसरे की सेवा में लगाए यदि कोई बोले तो ऐसा बोले मानुप परमेशवर का बचन है यदि कोई सेवा करे तो उस शक्ती से करे जो पर्मेश्वर देता है जिससे सब बातों में येशु मसीह के द्वारा पर्मेश्वर की महिमा प्रकट हो महिमा और सामर्थ है युगार युग उसी की है आमीन हे प्रियो जो दुख रूपी अगनी तुम्हारे परखने के लिए तुम में भड़की है इससे ये समझ कर अचंबह न करो कि कोई अनोखी बात तुम पर बीत रही है पर जैसे जैसे मसीह के दुखों में सैभागी होते हो आनंद करो जिससे उसकी महिमा के प्रकट होते समय भी तुम आनंदित और मगन हो फिर यदि मसीह के नाम के लिए तुम्हारी निंदा की जाती है तो धन्य हो क्योंकि महिमा का आत्मा जो परमेश्वर का आत्मा है तुम पर छाया करता है तुम में से कोई व्यक्ति हत्यारा या चोर या कूकर्मी होने या पराय काम में हाथ डालने के कारण दुख ना पाए पर यदि मसीह होने के कारण दुख पाए तो लग्जित ना हो पर इस बात के लिए परमेश्वर के महिमा करें तुमके वो समया पहुचा है कि पहले परमेश्वर के लोगों का न्याय किया जाए और जबके न्याय का आरंब हमी से होगा तो उनका क्या अंत होगा जो परमेश्वर के सू समचार को नहीं मानते और यदि धर्मी व्यक्ति ही कठिंता से उधार पाएगा तो भक्ति हीन और पापी का क्या ठिकाना इसलिए जो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार दुख उठाते हैं वो भलाई करते हुए अपने अपने प्राण को विश्वास योगे स्रजिनहार के हाथ में सौप दे अध्याय पाँच तुम्में जो प्राचीन है मैं उनकी नाई प्राचीन और मसीह के दुखों का गवाह और प्रगट होने वाली महीमा में सहभागी होकर उन्हें ये समझाता हूँ कि परमेश्वर के उस जुन्ड की जो तुम्हारे बीच में है रखवाली करो और ये दबावर से नहीं परन्तु परमेश्वर की इच्छा के अनुसार आनंद से और नीच कमाई के लिए नहीं पर मन लगा कर और जो लोग तुम्हें सौपे गए हैं उन पर अधिकार न जताओ वरन जुन्ड के लिए आदर्श बनो और जब प्रधान रखवाला प्रकट होगा तो तुम्हें महिमा का मुकुट दिया जाएगा जो मुर्जाने का नहीं हे नवयुव को तुम भी प्राजीनों के आधीन रहो वरन तुम सब के सब एक दूसरे की सेवा के लिए दीनता के कमर बांधे रहो क्योंकि परमेश्वर अभिमानियों का सामना करता है परन तुम दीनों पर अनुक्रह करता है इसलिए परमेश्वर के बलवन्थ हाथ के नीचे दीनता से रहो जिससे वो तुम्हें उचित समय पर बढ़ाए और अपनी सारी चिंता उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है सचेत हो और जाकते रहो क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंद की नाई इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए विश्वास में द्रल होकर और ये जानकर उसका सामना करो कि तुम्हारे भाई जो संसार में है ऐसे ही दुख भुगत रहे हैं अब परमेश्वर जो सारे अनुग्रह का दाता है जिसने तुम्हें मसीह में अपनी अनंत महिमा के लिए बुलाया तुम्हारे थोड़ी देर तक दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें सिध्ध और स्थख और बलबंत करेगा उसी का सामराज्य युगान युग रहे आमीन मैंने सिल्वानुस के हाथ जिसे मैं विश्वास योग भाई समझता हूँ संक्षेप में लिख कर तुम्हें समझाया है और ये गवाही दिया है कि परमेश्वर का सच्चा अनुग्रह यही है इसी में स्थिर रहो जो तुम्हारी नाई परमेश्वर की चुनी हुई है और बाबुल में निवास करती है वो और मेरा पुत्र मरकुस तुम्हे नमस्कार कहते है प्रेम से चुम्बन ले लेकर एक दूसरे को नमस्कार करो तुम सब को जो मसीह में हो शान्ती मिलती रहे झाल झाल को जो मसीह में हम पुम्हे रहे जान्ती मिलती रहे लेकर आजरा बान्ती स्क्राइबाबस झाल झाल